ये है नियॉर्क एक ऐसा शहर जिससे दुनिया वाकिप है मगर इसे और करीच से जानने के लिए जरूरी है इसकी गहमा गहमी को जरा थम कर देखना यानि रफ्तार भी हो और ठहरा भी इसके लिए क्या मुनासिब है आराम देह बस भोड़ा गारी या फिर या रिक्षा जाहिर है अपरा तफ्रीक के बीच इक मीनान का लुख इस रिक्षे पर बैट कर भी उठाय जा सकता है चौकिया नहीं इसका रूप हिंदूस्तानी है लेकिन नाम अमेरिकी इसे अमेरिका में पेडी कैप हुकारा जाता है नियॉक में रिक्षा है ना दिल्चस्प बात लेकिन इससे भी ज़्यादा दिल्चस्प है रिक्षा चलाती एक महिला ये है 42 साल की हाईडी बेनेडिक्ट अनोके शेहर में अनोकी सवारी में खुनने का तजुर्बा भी अनोका ही है तीन सालों से हाईडी पेडी कैप चला रही है सर्दियों के अलावा ये रोजाना लोगों को नियॉक की सेर कराती है रिक्षा खराब हो जाए तो इसकी मरम्मत करना भी इने खुब आता है बावजुद इसके कुछ लोग इने पेडी कैप चलाते देख चौकते जरूर है लेकिन पेडी कैप में शान से बैठना जेब पर भरी बला आदे घंटे की सवारी का किराय था 50 डॉलर याने लगभग 2200 रुपए वो भी काफी मोल भाव के बाद वैसे अमेरिका का ये विक्सित रिक्षा भारत के विकास्चिल रिक्षे से बहतर है इनमें हाइडरॉलिक ब्रेक के साथ येर भी है ताकत भले ही कम लगे तरीका मुश्किल ही है आदे घंटे की सवारी आपको पेडिकैप चलाने वाला नहीं बना सकती पेडिकैप चलाने की मेरी कोशिश तो नाकामियाब रही लेकिन नियॉक में साड़े तीन सो से ज्यादा लोग पेडिकैप चलाते हैं और इसे चलाने के लिए किसी भी लाइसेंस या परमिट की कोई ज़रुवत नहीं नियॉक से वाइस अफ अमेरिका का मेरोहिद कुलकरणी आज तक के लिए